अगर आपके बालों में कोई जान नहीं है बाल में कोई लश्य शाइन नहीं है और बाल में जब भी हाथ फेड़ते हो तो एक के रूखा पन जैसा फील होता है जड़ते हैं बहुत जादा तूटते हैं तो मेरे इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा सबसे पहले आप आफ्टर एफेक्ट देख लीजिए मेरे जो एक दिन के मतलब एक दिन के अप्लाई के बाद मेरे बाल इतने शाइनी हो गए थे कि मैं क्या बता हूँ और साथ ही मेरा जो ज़र्णा बालों का जो ज़र्णा तूटरा होता है वो बहुत हद तक रुग गया थ यही आप अपने हेड लेंद के साब से लेंगे इसमें आपको मिलाना है एक से दो चम्मच ओलिव और अगर आपके पास ओलिव नहीं है तो आपके पास दो और आप्शन है आप कोकोनट ओयल भी डाल सकते हैं या फिर आपके पास अगर आप चाहते हैं तो आलमेंड ओयल य ले लीजे या फिर अगर आपके पास कोई भी हेर से related essential oil है तो कुछ बूंदे उसकी ले लीजे बट आप अंडे को इस पैक से skip नहीं कर सकते हैं बहुत ही अच्छा पैक रेडी होता इसको अच्छे से फॉक की हेल्प से अच्छे से मिला लेना है इसके बाद आपको इसको 10 से 15 मिनट तक बिलकुल इसी तरह छोड़ देना है उसके बाद आपको apply करना है और guys यह इतना अच्छा result देता है कि मैं क्या बता हूँ मतलब मैं तो हैरान थी कि मैंने इसको इतने दिन से try क्यो नहीं किया था मैं बहुत दिन से इसके बारे में जानती थी बट मैं हमेशा सोचती थी बहुत messy process है अंडे हैं दही है और बट seriously मैंने मतलब पिछले दो वीक से मैं इसको try कर रही हूँ मेरा दूसरा वीक गया और बहुत ही अच्छा result आता है वीक में आपको एक बार लगाना है बहुत अच्छा result आता है आप प्लीज इसको वीकली लगाने की कोशिश करो आप कम से कम दो बार लगाओ तब आप जानोगे कि मैं क्या बोल रही हूँ तो यहाँ पर मैं set कर रही थी थोड़े देर तक 10 मिनट तक जैसे मैंने आपको बताया उसके बाद आपको पूरे बाल में बहुत अराम से scalp से लेके root से लेके tip तक आपको ऐसा आपको अच्छे से धीरे-धीरे मसाज करते वे लगाना है आपको कोई भी हरवरी नहीं करना है यहां पर मैंने fast forward किया है क्योंकि इस वीडियो में यह वीडियो बहुत लंबी हो जाती तो इसलिए मैंने आपको fast forward करके दिखाया है दही के अंदर बहुत ही ज़्यादा मतलब कहूं की अच्छी properties होती है हैर के लिए जिंग, potassium, vitamins बहुत ज़्यादा होता है इतना ज़्यादा की मैं क्या बताओ और यह हमारे hair fall को एकदम से रोग देता है अंडा जो होता उसमें protein होती है बहुत ही अच्छा result आता आप जरूर एक बार ट्राइ करना तो यह है मेरा after result इसको आपको 35 मिनिट अपने पकिले, bye-bye